आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में पूछा जा रहा है mention the cause and the body system affected by ADA deficiency in humans. तो एडीए डेफिशिएंसी हमारी बेसिकली क्या है? एडीए असल में एक एंजाइम है जिसका नाम क्या है? एडिनोसिन डी अमाइनेज, ठीक है। एडिनोसिन डी अमाइनेज बेसिकली ये एडिनोसिन में जो अमाइन ग्रुप होता है उसको हटाने का काम करता है, जैसे कि आप इसके वर्ड से ही समझ सकते हैं। अब एडिनोसिन डीअमाइनेज की कमी की वजह से क्या हो जाता है, इसकी वजह से हमारा यहाँ पर इम्यून सिस्टम जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता है, ठीक है। कॉम्प्रोमाइज़ होने का मतलब यहाँ पर ये होता है, कॉम्प्रोमाइज़ का मतलब यहाँ पर ये होता है कि ये अब अब हमारा क्या है, हम लोग ज़्यादा यहाँ पर थ्रेटेंड है किसी भी, आ, किसी भी यहाँ पर इन्फेक्शन के, ठीक है। हमें कोई भी इन्फेक्शन काफ़ी आसानी से हो सकता है। इसके खिलाफ हमारी जो इम्यून सिस्टम, हमारा जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। और इसी को हम एक साथ क्या बोल देते हैं, इसको हम बोल देते हैं सीवियर कंबाइंड इम्यूनो डेफिशिएंसी। ऐसे जो इंडिविजुअल्स होते हैं ज़्यादा लंबे समय तक नहीं जी पाते हैं क्योंकि इनको इन्फेक्शन से मौत हो जाती है इनकी। तो यहाँ पर अगर मैं बात बताऊँ कि कॉज क्या है इसका, तो कॉज हो जाता है कि ये एडिनोसिन डीअमाइनेज जो एंजाइम है ये नहीं बनता है, इस वजह से यहाँ पर क्या हो जाता है, एडीए डेफिशिएंसी आप बोल सकते हैं, इस वजह से हो जाती है यहाँ पर ये, यहाँ पर क्या इसे हम बोल देते हैं कि स्किड हो जाता है, ठीक है। और यहाँ पर बॉडी सिस्टम कौन सा होता है, तो बेसिकली हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो यहाँ पर अफेक्टेड होता है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर आपको बताया जाए कि name the vector use for transferring ADA DNA into the recipient cells, तो देखिए यहाँ पर क्या था, एक जीन थेरेपी डिवाइस करी गई थी, ठीक है। जीन थेरेपी में क्या है, हमें पता है हमारी जो बोन मैरो होती है, बोन मैरो हर ब्लड सेल को बनाने में कैपेबल होती है। अब बोन मैरो के अंदर यहाँ पर जो हमारे ब्लड सेल्स बन रहे हैं, ठीक है, इसी में ब्लड सेल्स बन रहे हैं और ब्लड सेल्स का ये एक एग्जाम्पल हमारे लिम्फोसाइट्स होते हैं, यानी कि बी सेल्स और टी सेल जो होते हैं हमारे बी और टी लिम्फोसाइट्स, ये भी हमारे बोन मैरो से बनते हैं। बस इनके अंदर क्या है, ये ए डी ए जो एंजाइम है ये मौजूद नहीं है, इसी वजह से ये अब वीकेंड हो गए हैं, इनकी मैचुरेशन ढंग से नहीं हो रही है, ठीक है, जैसे इनकी होनी चाहिए थी मैचुरेशन वैसे नहीं हो रही है। तो इस वजह से यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर अगर हम बोन मैरो के अंदर इसके सेल्स लिए जाएं तो इनके सेल्स होते हैं H S C, haemopoietic stem cell. अब स्टेम सेल्स में अगर आपने क्या करा, स्टेम सेल्स में अगर आपने यहाँ पर ये जो एडीए का जीन है, ठीक है, एडीए एंजाइम को बनाने वाला जो है यहाँ पर जीन, उसको अगर आपने यहाँ डाल दिया, जैसे यहाँ एडीए डीएनए के नाम से कहा गया है, तो अगर ये हमने डाल दिया और बोन मैरो के अंदर हमने दोबारा इसे डाल दिया तो ये एक परमानेंट क्योर हो सकता है, ठीक है, परमा क्योर हो सकता है ये हमारे इस स्किड का। तो यहाँ पर अगर मैं बात बताऊँ कौन सा वेक्टर यूज़ करा गया था इस डीएनए को हमारे किसमें, हीमोपोइटिक स्टेम सेल्स में डालने के लिए, तो वो था हमारा रेट्रोवायरस।
आपको पता है रेट्रोवायरस यहाँ पर हमारा क्या करता है, आरएनए ले जाता है और अपने होस्ट के अंदर डीएनए बना देता है। तो हमने बेसिकली यही करा, जो हमारे एडीए के लिए एमआरएनए रिस्पॉन्सिबल है उसको हमने डाला अपने रेट्रोवायरस में, और उसके बाद हमने इसको जब इन्फेक्ट कराया अपने हीमोपोइटिक स्टेम सेल्स में तो उसके अंदर उन्होंने डीएनए बनाया और उसको इनकॉर्पोरेट कर दिया इसके न्यूक्लियस के अंदर। तो इस वजह से यहाँ पर क्या बनने लगा, एडीए बनने लगा। ठीक है, रेसिपिएंट सेल्स कौन से थे? रेसिपिएंट सेल्स यहाँ पर थे हमारे हीमोपोइटिक स्टेम सेल्स। यहाँ पर हम लिख देते हैं इसको हीमोपोइटिक या फिर हेमाटोपोइटिक, हेमाटोपोइटिक स्टेम सेल्स। ठीक है, तो ये हो जाता है हमारे recipient cells. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।